डियर स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी? आई होप सारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे, अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। है ना बेटा? अब आपका हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम ओवर हो चुका है तो अब आपको एनुअल एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, ओके? तो अब हम लोग हाफ़ ईयरली के बाद का पोर्शन पढ़ेंगे, ओके? तो हम लोगों ने चैप्टर स्टार्ट किया था, chapter number six. चैप्टर का नंबर नाम क्या है? सर्वनाम मीन्स प्रोनाउन, ओके? तो आइए हम नेक्स्ट पेज नंबर ओपन करते हैं। हमारा पेज नंबर है page number twenty five, okay? So every student will open your page number twenty five, okay बेटा? तो आइए देखते हैं हम लोग को पेज नंबर ट्वेंटी फाइव में क्या पढ़ना है, ओके? देखिए क्या है, नीचे उन सर्वनाम शब्दों को दिया गया है जिनका प्रयोग हम भाषा में करते हैं, ओके? बेटा जब हम किसी से बात करते हैं, जैसे हम आपको समझा रहे हैं, आप हमसे बात करेंगे तो हम लोग जो बात करने के दौरान जो शब्द यूज़ करते हैं वो शब्द दिए हुए हैं और वो सर्वनाम है। तो आइए देखते हैं हम ऐसे कौन-कौन से शब्दों को यूज़ करते हैं जो सर्वनाम की तरह होते हैं, ठीक है? जैसे कि मैं, तुम, वह, हम, हम लोग, ठीक है? ये कुछ शब्द हैं जैसे मैं, मैं घर जा रहा हूँ, तुम कैसे हो, वह कल आएगा, हम लोग खेलने चलते हैं, हम लोग का ग्रुप बहुत अच्छा है, है ना? तो ये शब्द हमने यूज़ किया ना, तो ये सब क्या हो गया, ये सर्वनाम याद हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है? फिर उसके बाद यहाँ है मेरा, तुम्हारा, उसका, हमारा। हम्म, जैसे हम अगर हम नाम पूछते हैं तो आप बताते हैं ना, मेरा नाम अरुण है, है ना? तो आपने ये नहीं बताया कि अरुण का नाम अरुण है, आपने बताया मेरा नाम अरुण है, तो मेरा क्या हो गया, सर्वनाम, ओके। तुम्हारा, जैसे आपने पूछा तुम्हारा नाम क्या है, तो तुम्हारा नाम तुमने तुम्हारा यूज़ किया ना, तो तुम्हारा क्या हो गया, सर्वनाम। उसका घर पास में है, तो उसका शब्द क्या हो गया, सर्वनाम। हमारा, हम्म, यह, यह बॉल हमारा है, यह घर हमारा है, ये बैग हमारा है। तो ये ऐसे क्या होते हैं, वाक्य बनते हैं। और ये जो शब्द है हमारा, ये क्या हो गया हमारा सर्वनाम, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग, फिर हम लोग आते हैं तुम लोग, आप, हमने, उन्होंने, ऐसे ना, तुम लोग गंदे बच्चे हो, पढ़ाई नहीं करते, तो ये क्या हो गया, तुम लोग सर्वनाम। आप बहुत अच्छे हैं, आप डेली अपना वर्क करते हैं, तो ये क्या हो गया हमारा सर्वनाम। उसने अपना बॉटल यहीं छोड़ दिया, है ना, तो उसने क्या हो गया कि सर्वनाम है। उन्होंने उन्होंने अच्छी रीडिंग नहीं की, है ना? उन्होंने जो यूज़ किया हमने वो क्या है कि सर्वनाम। हम्म, यह, वह, उसने, हमने। यह तुम्हारी पेन है, हमने वाक्य बनाया ना, यह तुम्हारी पेन है, तो यह क्या हो गया? सर्वनाम। वह मेरी पेन है, तो वह क्या हो गया? सर्वनाम। उस उस जगह पर मत बैठो, है ना, तो उस क्या हो गया? सर्वनाम। इसने, हम्म, इसने अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया, इसका मतलब इसने क्या है? सर्वनाम। हमने हमने अपना वर्क कंप्लीट किया है, तो हमने क्या हो गया? सर्वनाम। ठीक है, तो ये सब जो शब्द है ना बेटा, ये सब हम लोग क्या करते हैं, डेली लैंग्वेज में यूज़ करके एक दूसरे से बात करते हैं। ठीक है, आइए नीचे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या पढ़ना है। कितना पढ़ा कितना समझा। ओके, इस अनुच्छेद को पढ़ो और सर्वनाम शब्दों के नीचे रेखा खींचो। बेटा यहाँ पर देखिए दो लाइन दी गई हुई है, ठीक है, इन्हें हमें पढ़ना है और जो भी सर्वनाम है उसके नीचे अंडरलाइन करना है। तो आइए पढ़ते हैं। मेरी बहन का नाम रीमा है, ठीक, ओके। तो यहाँ पर देखिए मेरा, मेरी, है ना, तो मेरी के नीचे हम लोग अंडरलाइन करेंगे। बहन का नाम रीमा है, वह कक्षा तीन में पढ़ती है, तो क्या होगा वह, वन सेकेंड, ठीक है, मेरी क्या हो गया बेटा, बहन, मेरी सर्वनाम हो गया। वह मेरी बहन का नाम रीमा है, वह कक्षा तीन में पढ़ती है, तो वह क्या हो गया? सर्वनाम। पढ़ाई में वह काफ़ी होशियार है, वह क्या हो गया? सर्वनाम। ठीक है, उसने परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। उसने, किसने? रीमा ने। यहाँ पर रीमा की जगह हम लोग क्या प्रयोग कर रहे हैं? उसने, तो उसने क्या हो गया? सर्वनाम। ठीक है, पापा ने उसे एक सुंदर गुड़िया भेंट की है, तो किसे की है? उसे मीन्स रीमा को। समझ में आया? तो ये क्या है हमारे सर्वनाम। ठीक है, आइए देखते हैं नीचे क्या करना है। उचित सर्वनाम शब्दों से खाली स्थान भरो। ठीक, पहला वाक्य क्या है? कल डैश डैश पिताजी के साथ घूमने जाऊंगा, तो यहाँ हम लोग क्या भरेंगे? मैं, कल मैं पिताजी के साथ घूमने जाऊंगा। ओके, डैश, दूसरा क्या है? डैश चाचा जी आज दिल्ली से आएंगे। हम्म, हमारे हमारे चाचा जी आज दिल्ली से आएँगे, ठीक है। इसमें क्या भरेंगे? हमारे, ठीक। फिर तीसरा क्या है? क्या डैश पास दस रुपए हैं। तो हम लोग इसमें क्या भरेंगे? क्या तुम्हारे पास दस रुपए हैं, ठीक है। फिर आज शाम को, आज शाम को वह पुस्तकें लाएगा, ठीक है। आज शाम को वह पुस्तकें लाएगा। हम्म फिर क्या है? उसके घर में, उसके घर में रात को पार्टी है, ठीक है। उसके घर में, वन सेकेंड, हम्म उसके घर में रात को पार्टी है। अब तो सारे हो गए, ठीक, लेकिन यहाँ पर सिक्स है। आज क्या खाया, ठीक है। तो इसमें बेटा हम लोग भरेंगे ना, देखिए यहाँ पर तो वर्ड का ख़त्म हो गए हैं, बट यहाँ पर एक वाक्य बचा है, ठीक। तो यहाँ तुम्हारे भी हो गया, मैं भी हो गया, वह भी, फिर एक वर्ड बचा है, वो वर्ड क्या है? आपने। आपने आज क्या खाया। इस जो लास्ट वाला वाक्य है उसमें हम लोग क्या भरेंगे? आपने, आपने आज क्या खाया, ठीक है। तो बेटा यही आपका क्या है आज का एच डब्ल्यू, ठीक है। इसको ये पूरा वन टू सिक्स आप कॉपी में राइट करेंगे, ठीक है। नीचे देखते हैं क्या है, सर्वनाम शब्दों पर गोला लगाओ, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम लोग सर्वनाम शब्दों पे अंडरलाइन किए हैं तो नीचे हम लोग क्या करेंगे? सर्कल, ठीक है। तो हम लोग सर्कल करेंगे, ओके। विकास मेरा सबसे अच्छा मित्र है, तो यहाँ पर मेरा पे क्या करेंगे? सर्कल, ठीक है। वह मेरी कक्षा में पढ़ता है, वह क्या हो गया? सर्वनाम। उसका घर भी मेरे घर के पास है, किसका? विकास का, तो उसका पे हम लोग क्या करेंगे? सर्कल, ठीक है। उसके पिताजी डॉक्टर हैं, उसके पे सर्कल, ठीक। और माताजी अध्यापिका हैं। उसे टेनिस खेलना पसंद है, किसे? विकास को, तो हम लोग उसे को क्या करेंगे? सर्कल, ठीक। कल उसका जन्मदिन था, जन्मदिन था, ठीक, तो उसका पे सर्कल कर देंगे। मैंने उसे उपहार दिया, उसे, ठीक है, किसे मतलब विकास को, है ना। तो इसमें बेटा जितने भी सर्वनाम शब्द से हम लोगों ने क्या किया, उस पर सर्कल कर लिया। ओके, आई होप बेटा आप लोगों को भी सर्वनाम समझ में आ गया होगा। अगर आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है सर्वनाम को समझने में तो आप ग्रुप में पूछ लेना, हम आपको फिर से एक्सप्लेन कर देंगे। ओके बेटा, और आप लोग होमवर्क, ये जो आपको होमवर्क दिया गया है आप लोग उसको ज़रूर कंप्लीट करिएगा कॉपी में। ओके, फिर इवनिंग में आपकी कॉपी चेक हो जाएगी। ओके बेटा, कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप क्लास ग्रुप में ज़रूर पूछना। इसी के साथ ये आपका चैप्टर फिनिश हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब हम लोग का रीडिंग का टर्न आएगा, ठीक है, हिंदी का टर्न, उसके बाद जब व्याकरण का टर्न आएगा तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Okay, till then take care बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।